कहल गाओं में एक बार फिर हत्यार बंद अपराधियों ने उतकर स्मॉल फाइनस बैंक को निशाना बनाते हुए शोमबार की संध्या लगभग साथ दस बजे बैंक को लूट लिया बैंक में रखे लगभग 4 लाख रुपए लूट कर बैंक में लेकर भाग गए लूटेरों की तस्बीर बैंक के अंदर CCTV में कैद हो गई जिसको देखकर पुलीस लूटेरी की पहचान करने का प्रयास कर रही है जानकारी देते हुए बैंक के सहायक साखा प्रबंदग जैप्रकास राम ने बताया कि बैंक बंध हो गई थी हमारे बैंक के रिजनल हेड किस नदेव तिवारी जी आए हुए थे मैं कैस में बैठा था रिजनल हेड ने मुझे बुलाया हम उनके पास जाकर बैठे ही थे कि पांच अपरादी अपने हाथ में हतियार लेकर बैंक में गुशे और हम लोगों पर हतियार तान कर पैसा मागने लगे हम लोगों ने कैस काउंटर के पास इसारा किया तो अपराधी कैस काउंटर में जाकर पैसा साथ लाए बैंग में डालने लगे लुटेरों ने बैंग के सभी स्टाफ के पास से भी पैसी छील लिये कैसियर गुलसन कुमार को पिस्टल के बल से मार कर घायल कर दिया इसके अलावा बैंक के दो आन्य कर्मियों को भी पिस्टल से मार कर घायल कर दिया लगभग 15 मिनट बैंक के अंदर सभी अपरादी लूट पार्ट करते रहे निकलने के दौरान हम लोगों ने जब उन सभी लूटेरों का पीछा करना चाहा तो हवा में दो गोली फायर करते हुए सभी अपरादी तीन बैक से अलग-अलग दिसा में भाग गया दोनों तरी सीविंग और परची दोनों उत्में रखाद लगाता है इसी बीच में सर आये थे डीम सर आये वे बैठे हमको अपने पास गुलाए तो हम वहां जाएगा बैठे है इसी के बीच में जो है कि अपना आये लोग और पांच अदम पांच अद्गी थे पांच अप कर लिए थे लोग और मुबाइल घूनका लए बाद में लेपटाप मतलों बाहर में इसे इतने करमियों का मुबाइल ले ले गया होला है चार करमियों के इसमें दो वेरा मबाइल था अचा फाइरिंस की वोज़ा है इंस साहे नों पजसे लेकर 26 आज साथ उरिज गटना हो अब इतना विलम क्यों हुगा है तर आये थे तो मिटिंग करते दस मिनटों बसके जाते बोटल दिये हुए है तो किया यहां पर कोई गार्ड है जिए एक बार आप अपना और कोज बता हुगे नाम जेग प्रतासराम और अबियम कि असेस्टेंट इसमोर फाइनेंस भाइन कितने दिनों से संचाली थे यहां पे एक साल भंशना है लेटिस्ट खबरों से जुड़े रहने के लिए हमारे चानल नीशन भारत को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाए ताकि कोई खबर छूट न पाए